भाजपा चौरासी विधानसभा क्षेत्र के छह मंडल की संयुक्त बैठक आयोजित। पीएम मोदी की मन की बात का रविवार को सौवां एपिसोड जिसे यशस्वी बनाने में जुटने का आह्वान। संभाग प्रभारी चंद्रशेखर जोशी विस्तारक योजना के नेतृत्व में आयोजित बैठक में बूथ विजय संकल्प हमारा मिशन की दी जानकारी। आप देख रहे हैं डूंगरपुर ख़बर फास्ट न्यूज चैनल। चैनल को सब्सक्राइब करें एवं खबर को लाइक जरूर करें। डूंगरपुर जिले के चौरासी विधानसभा क्षेत्र अंतर्गत भाजपा के छह मंडलों अध्यक्षों की संयुक्त बैठक विस्तारक योजना संभाग प्रभारी चंद्रशेखर जोशी के मुख्य आतिथ्य एवं जिला अध्यक्ष प्रभु पंड्या की अध्यक्षता व पूर्व जिला अध्यक्ष हरीश पाटीदार के विशिष्ट आतिथ्य में आयोजित हुई। धम्बोला में आयोजित इस बैठक में बूथ विजय संकल्प हमारा मिशन को लेकर आवश्यक दिशा निर्देश दिए। संभाग प्रभारी चंद्रशेखर जोशी ने बताया कि पीएम मोदी की मन की बात का रविवार को सौवां एपिसोड होगा, जिसे यशस्वी बनाने अधिकाधिक संख्या में कार्यकर्ताओं को लाइव दिखाने की अपील की। बूथ विजय संकल्प हमारा के तहत बूथ को प्रभावी बनाने, बूथ का सत्यापन करने को लेकर जिला एवं मंडल पदाधिकारियों का प्रवास सार्थक होना चाहिए। नमो वॉलंटियर की नियुक्ति के बाद मंडल पदाधिकारियों से तालमेल बनाते हुए पन्ना प्रमुखों की नियुक्ति प्रक्रिया पूरी करनी होगी। विधानसभा चुनाव एवं आगामी लोकसभा चुनाव में भाजपा को प्रचंड बहुमत हासिल करने में अभी से तैयारी शुरू करनी होगी। 24 अप्रैल को जन आक्रोश कार्यक्रम में अधिकाधिक संख्या में शामिल होने एवं राष्ट्रहित को सर्वोपरि मानते हुए कार्य करने का आह्वान किया है। प्रदेश विधानसभा चुनाव में 180 सीटों का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। जिला अध्यक्ष प्रभु पंड्या ने कहा कि संगठन को ताकत मिलेगी तो आमजन को फायदा होगा। पूर्व जिला अध्यक्ष हरीश पाटीदार ने कहा कि हमें आपसी खींचतान एवं निजी स्वार्थ से बाहर निकलकर राष्ट्र निर्माण में अपना योगदान देना होगा। जिला महामंत्री नानूराम परमार, प्रधान कारी लाल ननोमा, सीमलवाड़ा मंडल अध्यक्ष गोवर्धन पाटीदार, गोविंद राम पाटीदार सलारेश्वर, गोविंद हारी चौधरी, भंवर लाल कटारा पाडली गुजरेश्वर, यशवंत सिंह चिखली, बाबूलाल लबाना कुआं, युवा नेता राजेश पाटीदार, नमो वॉलंटियर प्रभारी वैभव पाटीदार, उदयलाल बंजारा, जिला उपाध्यक्ष भगवती देवी, जिला मंत्री जवाहरलाल लबाना, विस्तारक चौरासी जयंतीलाल चौधरी, विस्तारक सागवाड़ा लालूराम पटेल, भाजयुमो जिलाध्यक्ष कल्पेश भारती, मावजी मकवाना सहित मौजूद रहे। संचालन जिला महामंत्री नानूराम परमार ने किया।